क्रोध और असहिष्णुता सही समझ के दुश्मन हैं। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के कथन को साकार कर रहा है महाराष्ट्र राज्य का महात्मा गांधी तंटा मुक्त गांव मिशन। पूना से करीब 110 किलोमीटर की दूरी पर बारामती ब्लॉक का गांव महसोबाची वाड़ी एक सशक्त उदाहरण है आपसी सौहार्द, सद्भाव और भाईचारे का। गांव मुक्त है किसी भी झगड़े और वाद विवाद से। ये दास्तान अकेले महसोबाची वाड़ी गांव की नहीं, महाराष्ट्र राज्य के सभी जिलों में महात्मा गांधी तंटा मुक्त गांव मिशन का अनूठा अभियान जोरों से चल रहा है। गांव का ही युवक तुषार अपनी सकारात्मक सोच के कारण आज पुलिस पाटिल है। उसका कार्य ग्रामवासियों को मिलजुल कर रहने के लिए प्रेरित करना है। ग्रामवासी और पुलिस विभाग सभी उस पर पूरा भरोसा करते हैं।
75 साल पुराना एक हमारे गांव में झगड़ा चल रहा था, वो कोर्ट कचहरी कर रहे थे। उनसे बातचीत की कि आप झगड़ा आपस में मिटा दो, तंटा मुक्ति से मिटा दो। उन्होंने ये सुलझाया, मान लिया। 75 साल का तंटा खाली एक नींबू पानी में सुलझा गया।
ऐसा नहीं है कि अब गांव महसोबाची वाड़ी में कोई वाद विवाद नहीं होता। हां, जब कभी वाद विवाद या लड़ाई झगड़े की स्थिति आती है तो ग्राम समिति की बैठक में दोनों पक्षों के विवाद को सुलझाने का प्रयास किया जाता है। मगर जब बात बढ़ जाती है तो पुलिस पाटिल की सूचना पर मीटिंग पुलिस की मौजूदगी में होती है। पुलिस व ग्राम समिति बिना किसी दबाव के दोनों पक्षों को समझा बुझाकर फैसला करते हैं। असहमति की स्थिति में अदालत का दरवाजा खुला है, मगर ऐसी स्थिति अब नहीं आ पाती। इससे ग्रामवासियों के बीच आपसी सद्भाव बना रहता है। साथ ही पुलिस और अदालतों के चक्कर भी नहीं काटने पड़ते।
अब गांव के झगड़े गांव में ही खत्म हो रहे हैं, जिससे गांव-गांव में शांति बनी हुई है।
गावातील जे तंटे गावातले गावात मिटवावे आणि गाव शांतता राहावे, हे मेन त्याचा मुख्य फायदा आहे.
यही इसका सबसे बड़ा फायदा है। सब जात धर्म के लोग आपस में मिल बैठ रहे हैं, अपनी समस्याएं खुद सुलझा रहे हैं।
सर्व जाती धर्माचे लोक एकत्र आले, वेगवेगळे सण एकत्र साजरे करू लागले. म्हणूनच आज पुणे ग्रामीण जिल्हा भारतात महाराष्ट्रातला एक नंबरचा जिल्हा बनलेला आहे.
यही कारण है पूना जिला महाराष्ट्र का नंबर 1 जिला बन गया है।
महाराष्ट्र राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों का सद्भावपूर्ण वातावरण महिलाओं को सशक्त कर रहा है। गांव-गांव में महिलाओं के विभिन्न स्वयं सहायता समूह चल रहे हैं। छोटी छोटी बचत और जरूरत के मुताबिक समूह से लेन देन की प्रक्रिया यहां की महिलाओं को आर्थिक, पारिवारिक और सामाजिक मजबूती दे रही है। समाज में आ रहे बदलाव का प्रत्यक्ष प्रमाण है लड़की के जन्म के समय मनाया जाने वाला ये मंगल उत्सव।
गावामध्ये मुलगी जन्माला आल्यानंतर आम्ही मोठ्या उत्साहात बारशाचा कार्यक्रम साजरा करतो, तिचं स्वागत करतो आणि मुलगी झाल्यानंतर तिच्या आईचं आणि मुलीचं स्वागत करून त्यांना 500 रुपये आम्ही देतो.
अब हमारे घरों में लड़की पैदा होने पर पूरा गांव उसकी खुशी मनाता है। पहली लड़की के जन्म पर परिवार को 500 रुपए दिए जा रहे हैं। गांव-गांव में ऐसा ही है।
तंटा मुक्त गांव यानी झगड़ा मुक्त गांव की इस अवधारणा ने महाराष्ट्र के ग्रामीण अंचलों को नई सोच, नई दिशा दी है। गांव के स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति पूरी है। घर परिवार का शांत वातावरण बच्चों की सक्रियता और रचनात्मकता को बढ़ा रहा है। गांव अकोले में आज देव पूजन का शुभ दिन है। जात पात और धर्म के भेदभाव से अलग गांव का हर परिवार इस उत्सव का साक्षी है। यही यहां की सबसे बड़ी जीत है। महाराष्ट्र राज्य के ग्रामीण अंचलों में अब झगड़े या वाद विवाद तो नहीं होते, मगर ग्रामीण युवाओं के बीच ये दंगल जहां तहां देखने को मिल जाएंगे। क्यों ना हो, ये तो ग्रामीण समाज और संस्कृति का अभिन्न हिस्सा है। समाज में बढ़ते वैमनस्य, धर्म और जात पात के तमाम विवादों के बीच महात्मा गांधी तंटा मुक्त गांव मिशन को महाराष्ट्र के ग्रामीण क्षेत्रों में जो कामयाबी मिली है वो देश भर के लिए यकीनन अनुकरणीय है।